सतीज जी सबसे पहले वल्कूम टु दिशो तांक यू सतीज जी हरियाना से दिल्ली और फिर मुंबाई का आपका प्रोफेशनल सफर कैसा रहा हरियाना तो खहर मेरा पैतरिक गाउं है और मतब मिरे फादर वहां रहते जो शादी के बाद और मेरा जो पालन पोशन जो है वो मेरा दिल्ली में हुआ है करोल बाग नाई वाला पंतालेश न पर गली और फिर मैंने पढ़ाई हारकोड बटर स्कूल से की तो मेरी जो परवरिश जो है वो दिल्ली में हुई है बट क्योंकि गाउं हमारे बहुत पास था, अर्याना का एक चोटा सा गाउं, धनुन्दा जो जह हमारे पिता जी, हमारे ताउजी रहते थे पहले, पैतरिक गाउं है वो मेरा, तो अभी हम तो ऐसे परिवार से थे हम कोई नैनी ताल मसूरी या अब रोड तो चुट्टियों निकलता था जहां, रेत में हम घूमते रहते थे, या रेलियू ट्रैक पे एक पैसा रखके उसको पांच पैसे को दबाते थे, ट्रेन निकल जाती थी उसके उपर से, तो ऐसे ऐसी हरकते की है, बनी होती है हमारे स्मॉल जंगल, यह नो जहां पील जैसा वो निकलता है, एक सफर महां से शुरुआत हुई है, तो बड़ी सुधर शुरुआत है, जी, तो फर सतीज जी जानना चाहेंगे आपसे कि इन तीनों स्टेट में से किस स्टेट में आपने आपसे ज्यादा किया है सफर, I mean, not in terms of journey, but yes in terms of your professional sufferings, of course, भई तब तब तो कोई स्ट्रगल थोड़न में शुरु हुआ है, क्योंकि जब पढ़ाई कतब होगी, क्रोडिवल कॉलिज में उसके बाद नैशनल स्कूल और ड्रामा किया तीन साल का एक्टिंग का कोर्स, तो दिल्ली में कर थेटर का इतना जादा उस वक्था नहीं, 78-79 की बात कर रहा हुँ है, तो बंबई का रु प्रेम जैसे फिल्मों ने आपको असफलता का सामना करवाया, मगर फिर भी आपने अपनी डिरेक्शन की जिद नहीं छोड़ी, ऐसा क्यों? जो की लोकेशन के उपर पिच्चर थी, बड़ी टफ थी, तो असफलता हासिल हुई, लेकिन क्या होता है ना कि सफलता से दिमाग नहीं खराब करना चाहिए, और असफलता से कभी डरना नहीं चाहिए, वे तो खेर, जवानी में जब आपको असफलताएं मिलती हैं, तो पिक्चर की लेंथ कितनी होनी चाहिए, पिक्चर का सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, यह है कि बड़े-बड़े लोगों से काम करने को मिला था, अनिल कपूर, स्री देवी, जाकी श्रॉफ, बोनी कपूर जैसा प्रडूसर, जावेद अक्तर जैसा लाइटर, लक्षमी कां तब मिली, क्योंकि उससे कम से कम बुनियाद जो है, वो बहुत मजबूत हो गई, तो डिरेक्शन तो मैं हमेशा कहता था, अपने इंटर्व्यूस होते थे, कि मैं स्कोर को जो है, अभी 2-0 है, पर इसको मैं 3-2 करूँगा असल में, और वो हुआ, हम आपके दिल में रहते ह है, हमारा दिल आपके पास है, मुझे कुछ कहना है, बधाई हो बधाई हो बधाई, तेरे नाम, यह सब हिट पिच्चर है, हो यह सल में सतीष जी, यह आप वर्सेटाइल परसनालिटी, आपने अपने प्रफेशन से जुड़े हुए अल्मूस सारी फील्ड को ट्राई किया है, क्या वो एक्टिंग हो, चाहे डिरेक्शन हो, चाहे स्क्रीन राइटिंग हो, प्रोडक्शन हो, जाना चाहेंगे, अब कौन सा प्र तो मतलब सारे काम कर ली है, मिरे को लगता है कि यह एक बहुत कम होता है, जहां पर एक कामिक एक्टर जो है, उसकी वराइटी इतनी ज़्यादा होती है, तो मुझे खुशी होती है, लोग मुझे इस तिरफ ऐसे तारीफ करते हैं, क्यार आप जो है कैसे कर लेते हैं, कैसे सतीज जी इस समय आपको आपके फैन सुन रहे हैं, क्या मेसेज आप उन्हें देना चाहेंगे? सतीज जी आपने हमें अपना इतना कीमती समय दिया, उसके लिए थांक यू सो मच, थांक यू मेरे मच